नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे लाइफ प्रोसेस चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्लास टेंथ का, और उसके सारे क्वेश्चंस हम लोग आज डिस्कस करेंगे अरिहंत बुक से। ठीक है, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया dash liberated during photosynthesis comes from water. तो आपको बताना है कौन सी ऐसी चीज़, कौन सा ऐसा कंपाउंड होता है जो कि फोटोसिंथेसिस में लिबरेट होगा, फोटोसिंथेसिस रिएक्शन लिबरेट होता है, और वो आता कहाँ से है, वाटर से आता है, तो वो है ऑक्सीजन। तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा, क्लोरोफिल गलत है, साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी गलत है और ग्लूकोज भी गलत है। तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन इज ऑक्सीजन. ठीक है, आपको फोटोसिंथेसिस रिएक्शन पूरी याद होनी चाहिए, ठीक है, और उसमें क्या प्रोडक्ट बनता है, क्या रिएक्टेंट होते हैं, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे लाइट हो गई, क्लोरोफिल हो गया, तो वो सब भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू में देखिए क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर टू कहा गया है which one of the following equation is correct summary of photosynthesis. Photosynthesis की आपको बताना है कौन सी करेक्ट रिएक्शन है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि फर्स्ट रिएक्शन में अगर आप देखें तो फर्स्ट रिएक्शन देखिए एक यहाँ पे चीज़ नहीं दी गई, जो क्लोरोफिल और सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है वो नहीं दी गई है, तो ए ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। बी ऑप्शन में देखिए सनलाइट दे दिया गया लेकिन क्लोरोफिल नहीं दी है, तो बी ऑप्शन भी गलत है। सी ऑप्शन अगर देखा जाए तो सी ऑप्शन में देखिए कहा गया six C O two plus twelve H two O, chlorophyll और सनलाइट दोनों को यूज़ किया गया है। क्या बन रहा है, C six H twelve O six बन रहा है, सिक्स ओ टू बन रहा है और सिक्स एच टू ओ बन रहा है। ठीक है, तो ये रिएक्शन अगर आप देखेंगे सी रिएक्शन जो है ये बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है। डी रिएक्शन अगर देखी जाए तो डी रिएक्शन में यहाँ पर ट्वेल्व एच टू है, यहाँ पे टू एच टू है, तो ये बैलेंस्ड रिएक्शन नहीं होगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। ये एग्जैक्ट रिएक्शन है किसकी, फोटोसिंथेसिस की। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, from which structure the free oxygen gas produced during photosynthesis is released. आपको बताना है जो फ्री ऑक्सीजन गैस बन रही है वो किस स्ट्रक्चर से रिलीज होती है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है एपिडर्मिस, सेकंड ऑप्शन दिया गया है स्टोमेटा, थर्ड ऑप्शन दिया गया है कॉर्टेक्स और फोर्थ ऑप्शन दिया है गार्ड सेल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा स्टोमेटा। ठीक है, एपिडर्मिस नहीं होगा, कॉर्टेक्स भी गलत है, गार्ड सेल भी गलत है। ठीक है, गार्ड सेल तो ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा में मदद करता है, तो इसका सही आंसर क्या है, बी ऑप्शन जो कि स्टोमेटा है। ठीक है, नेक्स्ट इस क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें कहा गया the internal cellular energy reserve in autotroph is. अब देखिए ऑटोट्रॉफ में आपको बताना है इंटरनल एनर्जी रिजर्व या इंटरनल सेलुलर एनर्जी रिजर्व बताना है ऑटोट्रॉफ में क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है glycogen, second is proteins, third is starch and fourth is fatty acid. तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, स्टार्च इसका सही आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि जो ऑटोट्रॉफ होते हैं उसमें सेलुलर एनर्जी का जो रिजर्व होता है वो स्टार्च होता है। ठीक है, अगर देखा जाए तो कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं वो भी कहीं ना कहीं जो सेल होते हैं उसमें फ्यूल की तरह वर्क करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, स्टार्च हो जाएगा।
Next question, question number five है, इसमें पूछा गया which of the following statement about the autotroph is correct. तो देखिए दो स्टेटमेंट तो यहाँ दे दिए गए हैं। पहला दिया गया they synthesize carbohydrates from carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll. Second दिया गया they store carbohydrates in the form of starch. और देख लेते हैं इनकरेक्ट, देखिए पूछा गया है इनकरेक्ट। सी पार्ट में देखिए बोला गया है they convert carbon dioxide and water into carbohydrates in the presence of, in the absence of sunlight. तो देखिए ये जो ऑप्शन दिया गया है सी ऑप्शन ये गलत है। और फोर्थ में दिया गया they constitute the first trophic level in food chain, ये भी ऑप्शन सही है। ठीक है, तो इसमें ए, बी और डी ऑप्शन सही है, गलत कौन सा है, सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। Next question, question number six देखिए, सिक्स क्वेश्चन में क्या कहा गया, which among the following organism show parasitic nutrition. आपको बताना है पैरासिटिक Nutrition इनमें से किस में होता है। फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है cuscuta, second is bacteria, third is amoeba and fourth is goat. तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, cuscuta is the correct answer. Question number seven देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन कहा गया in which of the following group of organism food material is broken down outside the body and absorbed. देखिए जो फूड मटेरियल है, ठीक है, फूड मटेरियल जो भी होगा वो बॉडी के बाहर ब्रेक डाउन उसका होता है और साथ ही साथ उसका एब्जॉर्प्शन बॉडी के बाहर होता है। ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो फर्स्ट दिया गया है मशरूम, ग्रीन प्लांट्स, अमीबा गलत है। सेकंड दिया गया है यीस्ट, मशरूम, ब्रेड माउल्ड, ये ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। तो इसमें बी ऑप्शन जो है वो सही है। ये जो ऑप्शन बी है इसमें देखिए यीस्ट है, मशरूम है, ब्रेड माउल्ड है। इसमें क्या होता है कि जो फूड मटेरियल होगा वो बॉडी के आउटसाइड उसका ब्रेकडाउन भी होगा और साथ ही साथ एब्जॉर्प्शन भी होगा। ठीक है, पैरामीशियम, अमीबा, कस्कटा गलत है, कस्कटा, लाइस और टेपम भी गलत है। तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है इसमें कौन सा है। ए दिया गया heterotroph do not synthesize their own food. देखिए करेक्ट बताना है आपको, और आपको पता है सिर्फ एक ही ऑप्शन सही है, पहला ही ऑप्शन आपको सही दिखाई पड़ रहा है। क्या कि जो हेट्रोट्रॉफ होते हैं, हेट्रोट्रॉफ क्या होते हैं, जो अपना खाना खुद नहीं बनाते। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसमें सही है। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। बी ऑप्शन में कहा गया heterotroph utilize solar energy for photosynthesis, गलत है तो ऑटोट्रॉफ करते हैं। Heterotroph synthesize their own food, ये भी ऑटोट्रॉफ करते हैं। Heterotroph are capable of converting carbo, carbon dioxide and water into carbohydrates, ये भी गलत है। ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया the remaining undigested food material is eliminated via dash in case of amoeba. तो अमीबा के केस में जो अनडाइजेस्टेड फूड है, ठीक है, वो किस प्रोसेस से बाहर निकलता है या एलिमिनेट होता है, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है absorption, second option is digestion, third option is egestion and fourth option is ingestion. तो इसका जो सही आंसर है वो है ईजेशन। तो ईजेशन वो प्रोसेस होता है।
Next question, question number 10 है। इसमें कहा गया in which part of alimentary canal, तो एलिमेंट्री कैनाल के किस पार्ट में जो फूड होता है वो फाइनली डाइजेस्ट होता है। तो ए ऑप्शन दिया गया है stomach, B option is mouth cavity, C option large intestine और डी ऑप्शन है स्मॉल इंटेस्टाइन। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, जो फाइनल एब्जॉर्प्शन होता है फूड का, या ये कहा जाए जो मैक्सिमम डाइजेशन होता है फूड का, वो कहाँ पर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। और साथ ही साथ जो फाइनल डाइजेशन होता है वो भी स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है। Next question is question number 11। इसमें देखिए कहा गया है stomach serves as store house of food. जो स्टमक होता है वो स्टोर हाउस होता है किसका, फूड का। Where complete digestion takes place. देखिए कंप्लीट डाइजेशन की बात हो रही है कहाँ पर, स्टमक में। तो स्टमक में कंप्लीट डाइजेशन कैसे हो सकता है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इस क्वेश्चन नंबर 12, मैच द कॉलम है। इस मैच द कॉलम में देख लीजिए, एक तरफ बोला गया है अमीबा, ट्रिप्सिन, लिवर और स्मॉल इंटेस्टाइन। सेकेंड में दिया गया एक्सटेंसिव कॉइलिंग, बी यहाँ पे दिया गया है सीडोपोडिया, यहाँ दिया गया है पैनक्रियाटिक जूस और यहाँ पर दिया गया है बाइल। ठीक है, तो देखिए बहुत सिंपल है इसको मैच करना कैसे। अमीबा को सबसे पहले आप मैच कर दीजिए सीडोपोडिया से। आपको पता होगा अमीबा में सीडोपोडिया होते हैं, जिससे, जिसको फॉल्स फीट भी कहा जाता है, और इसी से ही अमीबा क्या करते हैं, मूव करते हैं। ठीक है, इसके बाद लिवर अगर आप देखें तो लिवर क्या करता है, बाइल सिक्रीट करता है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या करता है, इसकी एक्सटेंसिव कॉइलिंग होती है, कॉइल के फॉर्म में बहुत ज़्यादा होता है ये। ठीक है, और ट्रिप्सिन की अगर बात करी जाए तो एक पैनक्रियाटिक जूस है। ठीक है, पैनक्रियाटिक जूस नाम से देखिए पता चल रहा है पैनक्रियाज। ठीक है, तो पैनक्रियाज में ये है, याद रखिएगा पैनक्रियाटिक जूस। तो इस तरीके से ये हमारा स्टेटमेंट हो जाएगा। अब आप इसकी मैच द कॉलम आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is question number 13। Question number 13 देख लेते हैं। An enzyme X that converts starch to simple sugars is also the first enzyme to mix with food is in the digestive tract. Identify X. अब देखिए यहाँ पे एक्स के बारे में कुछ आपको बताया गया। क्या बताया गया कि एक्स क्या करता है, स्टार्च को सिंपल शुगर में कन्वर्ट करता है और साथ ही साथ ये पहला एंजाइम होता है जो फूड के साथ मिक्स होता है। तो आपको पता होगा जो हमारा डाइजेशन स्टार्ट होता है वो माउथ से स्टार्ट होता है और माउथ में होता है सलाइवा, और सलाइवा में जो एंजाइम होता है that is called salivary amylase. तो इसका बी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 14। अब ये असर्शन और रीजनिंग का क्वेश्चन है। इसमें एक बार फिर से देख लीजिए क्या सही क्या गलत कैसे चेक करेंगे। तो ए ऑप्शन तब टिक लगाएंगे, असर्शन सही हो, रीज़न सही हो और उसका एक्सप्लेनेशन रीज़न में दिया हो। असर्शन सही है, रीज़न सही है, लेकिन reason is not the correct explanation, तो आप ऑप्शन नंबर बी टिक लगाएंगे। सी कब लगाएंगे, जब असर्शन सही हो लेकिन रीज़न गलत हो। डी ऑप्शन तब लगाएंगे जब असर्शन गलत हो और रीज़न क्या हो, सही हो। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन इसमें देख लेते हैं। इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन बोला गया है वो क्या बोला गया है।
तो क्वेश्चन नंबर 14 देख लिए, फोर्टीन क्या कह रहा है। फोर्टीन कह रहा है, असर्शन दिया गया है leaves are major photosynthetic organs of plant. देखिए जो फोटोसिंथेसिस होता है वो किससे होता है, लीव से ही तो होगा, लीफ में क्लोरोफिल है और उसी से ही तो फोटोसिंथेसिस हो पाएगा, बिल्कुल सही बात है। रीज़न क्या दिया गया है, दे कंटेस्ट क्लोरोप्लास्ट। तो दोनों ऑप्शन देखिए सही हैं, मतलब ए भी सही है, असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और जो रीज़न है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, असर्शन का। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही हो जाएगा। तो फोर्टीन्थ में आप आंसर क्या टिक लगाएंगे, ए पे आप टिक लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, इसमें कहा गया असर्शन है amoeba follows holozoic mode of nutrition. देखिए अमीबा में क्या होता है, होलोजोइक मोड ऑफ nutrition होता है, ये आपको पता होगा। अब देखिए इसमें जो रीज़न दिया गया है वो दिया गया है यूनिसेलुलर ओमनीवोर है, तो यूनिसेलुलर होने की वजह से इसमें होलोजोइक मोड ऑफ nutrition नहीं है। होलोजोइक मोड ऑफ nutrition होने का कारण ये है कि जो भी एब्जॉर्प्शन हो रहा है, मतलब जो भी फूड हो रही है उसकी इनगल्फिंग हो रही है, तो इसलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे, होलोजोइक कहेंगे। तो होलोजोइक एक अलग कॉन्सेप्ट है, यूनिसेलुलर होना एक अलग कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जैसे हम लोग में भी जो nutrition होता है, हम लोग में भी जो प्रोसेस होता है, जो nutrition का प्रोसेस है वो भी होलोजोइक है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा option number B. Next 16 देखिए, 16 क्या कहा गया, walls of intestine has numerous villi, ठीक है। तो बहुत सारे विली होते हैं इंटेस्टाइन के वॉल्स में, ये आपको पता होगा, बिल्कुल सही बात है। और सेकंड दिया गया है, रीजन दिया गया है, these villi increases the surface area of digestion, ये सरफेस एरिया डाइजेशन का बढ़ा देते हैं, ये भी बात जो है क्या है, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये देखिए, देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए इसमें दिया गया है these villi increases the villi increases the surface area of digestion, तो डाइजेशन के लिए वो एरिया नहीं इंक्रीज करता, एब्जॉर्प्शन के लिए इंक्रीज करता है, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो पाए इसलिए यहाँ पर विलाई की ज़रूरत होती है, विलाई इसीलिए होते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें ए जो है वो तो सही है, रीज़न जो है वो गलत है, तो इसमें ऑप्शन आप सी टिक करेंगे, that is assertion is correct but reason is wrong. Next देखिए, नेक्स्ट में कहा गया असर्शन दिया गया है herbivores have small longer small intestine. Herbivores जो होते हैं, हर्बीवोर्स वो होते हैं जो मेनली ग्रास ईट करते हैं, ठीक है। अब उनकी जो इंटेस्टाइन होती है वो लॉन्ग होती है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, इसके बारे में पता होना चाहिए, बिल्कुल सही है। और यहाँ पे रीज़न दिया गया है digestion of cellulose takes time. तो देखिए जो सेलुलोज का डाइजेशन होता है इसमें एक लंबा समय लगता है, क्या ये बात सही है? तो ये दोनों बातें जो हैं ये बिल्कुल सही हैं, असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और साथ ही साथ रीज़न जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। 18 देखिए क्या कह रहा है, इसमें कहा गया raw material needed for photosynthesis are carbon dioxide, water and minerals. तो देखिए जो रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड हैं किसके लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए, वो क्या-क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, वाटर होता है और साथ ही साथ मिनरल्स होता है। क्या ये बात सही है? तो ये बात बिल्कुल सही है। रीज़न देखिए क्या कहा गया, nutrients provide energy to organism. देखिए ये जो न्यूट्रिएंट हैं ये एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ऑर्गेनिज्म को, ये बात भी सही है, लेकिन रीज़न कहीं भी असर्शन को मतलब आंसर नहीं दे रहा, उसका रीज़न नहीं बता रहा है।
तो असर्शन सही है, रीज़न सही है, but reason is not the correct explanation of assertion. तो इसमें आप बी ऑप्शन पे टिक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ क्या है। अब नाइनटीन्थ क्वेश्चन जो है इसमें केस स्टडी का क्वेश्चन दिया गया है। पहले देखिए एक पैसेज दिया जाएगा आपको, फिर आपको पाँच क्वेश्चन दिए होंगे जिसमें से आपको सिर्फ चार करने होंगे, याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कहा गया एक पैसेज है ग्रीन प्लांट्स और ऑटोट्रॉफ ऐसे करके एक पूरा पैसेज है। चलिए पैसेज आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स भी दिए गए हैं, ठीक है, और इसके बाद कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन क्वेश्चंस पे हम लोग सीधे आएंगे। चलिए तो यहाँ पे एक और पार्ट देखते हैं। देखिए उसी केस स्टडी का जो पहला क्वेश्चन दिया गया है वो है which of the following is produce during light phase of photosynthesis. देखिए जो लाइट फेज होता है फोटोसिंथेसिस का उसमें क्या प्रोड्यूस होता है पूछा गया। तो फर्स्ट दिया गया है एटीपी, सेकंड दिया गया है एनएडीपीएच, थर्ड दिया गया है कार्बोहाइड्रेट्स और फोर्थ दिया है बोथ ए एंड बी। देखिए एनएडीपीएच भी प्रोड्यूस होता है और साथ ही साथ एटीपी भी प्रोड्यूस होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा A and B, both are correct. तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया एक डायग्राम आपको दिया गया है, एक्स वाई जेड देखिए दिया गया है, यहाँ पे कुछ पोर्शन एक्स है इसका कुछ फंक्शन पूछा जाएगा, वाई जो है इसका फंक्शन पूछा जाएगा और जेड जो है इसका भी आपसे फंक्शन पूछा जाएगा। अब चलिए ऑप्शन देख लेते हैं और क्वेश्चन को पूरा देख लेते हैं क्या क्वेश्चन में बोला गया है। अब एक्स की die light, dark reaction, light reaction और कार्बोहाइड्रेट्स ऐसे करके आपको दिया गया है कि एक्स क्या है, वाई क्या है और एक तरीके से जेड क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर एक्स देखा जाए, ठीक है, अगर ध्यान से देखा जाए तो एक्स में क्या है, तो इसमें जो बी ऑप्शन है वो सही है, इसमें बी ऑप्शन सही होगा, लाइट रिएक्शन, कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस और साथ ही साथ कार्बोहाइड्रेट्स स्टोरेज, ठीक है। तो एक्स क्या कर, एक्स क्या करता है, तो लाइट रिएक्शन करेगा, साथ ही साथ वाई क्या करेगा, कार्बोहाइड्रेट्स की सिंथेसिस करेगा। ये जो वाई आपको पोर्शन दिया गया है ये कार्बोहाइड्रेट्स की सिंथेसिस करेगा और जो जेड पोर्शन दिया गया है क्या करेगा, कार्बोहाइड्रेट्स का स्टोरेज करेगा। तो इसमें बी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें थर्ड पार्ट देख लीजिए, फिर से स्टेटमेंट के कुछ बात करी गई है और यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं। तो देखिए इसमें पूछा गया है कौन सा सही है, एक बार फिर से देख लेते हैं क्या कहा गया है इसमें। इसमें कहा गया इनकरेक्ट पूछा गया, आपको ये जरूर देखना है कि करेक्ट पूछा गया है कि इनकरेक्ट पूछा गया है। तो इनकरेक्ट पूछा गया, इनकरेक्ट में देख लेते हैं क्या क्या सही है और क्या क्या गलत है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया गया photosynthesis occurs in all unicellular and multicellular organism. क्या फोटोसिंथेसिस सारे मल्टीसेलर और यूनिसेलर ऑर्गेनिज्म में होगा? सेकंड दिया गया है it is a reductive process. Third दिया गया carbon dioxide is evolved as a by product in all organism capable of photosynthesizing. और फोर्थ दिया गया dark reaction occur in stroma of chloroplast. तो इसमें अगर देखा जाए तो जो सेकंड ऑप्शन है it is a reductive process, ये बिल्कुल सही है। और साथ ही साथ जो थर्ड दिया गया है carbon dioxide is evolved as a by product in all the organism capable of photosynthesizing, ये भी सही है। तो इसमें सेकंड और थर्ड प्रोसेस जो होगा वो सही हो जाएगा। ये रिलेटेड किससे है? ये तो ये फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड आप लोग देख सकते हैं कि फोटोसिंथेसिस के बारे में पूछा गया था, फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड कौन कौन से ऑप्शन सही हैं पूछे गए थे। तो इसमें थर्ड, सेकंड और थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। मतलब ये एक रिडक्टिव प्रोसेस है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है इवॉल्व होती है बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में in all organism capable of photosynthesizing. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए क्या कह रहा है। फोर्थ में कहा गया in the overall process of photosynthesis how many sugar molecules are produced. आपको बताना है कितने शुगर मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं फोटोसिंथेसिस के पूरे प्रोसेस में। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है सिक्स, सेकंड ऑप्शन दिया गया है ट्वेल्व, थर्ड ऑप्शन दिया गया है फोर और फोर्थ ऑप्शन दिया गया है वन। तो इसका वन ऑप्शन सही हो गया। अभी आपने इसकी रिएक्शन देखी भी थी तो वहाँ पे C six H twelve O six बन रहा था, तो इसका आंसर डी जो है वो सही है। अब यहाँ पे टेबल देख लीजिए, एक टेबल दी गई, आपको बताना है कौन सा सही है इसमें। ठीक है, which of the following is correct group of differences, आपको बताना है कौन सा सही है। ठीक है, कौन कौन सा इसमें पार्ट जो है वो सही है ये आपको बताना है। ठीक, तो देखिए इसमें अगर देखा जाए तो फर्स्ट देखिए, फर्स्ट में कहा गया it is also called light reaction में कहा गया it is also called biosynthetic phase और इसमें कहा गया है फोटोसिंथेटिक फेज, तो ये गलत है। ठीक है, सेकंड दिया गया light reaction takes place in thylakoid सही है, डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में होती है ये भी सही है, light reaction leads to formation of ATP NADPH बिल्कुल सही है, और डार्क रिएक्शन रिएक्शन कंज्यूम्स, ये कंज्यूम करेगी एटीपी एनएडीपीएच को, ये भी सही है, और light reaction depends on light ये भी सही, और dark reaction depends on product form during light reaction. ठीक है, तो इसमें ये जो सेकंड थर्ड और फोर्थ ऑप्शन है ये तो सही है, गलत कौन सा है इसमें फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत है। आपसे पूछा गया था करेक्ट कौन सा है, तो सेकंड थर्ड फोर्थ मतलब इसमें ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में एक और पैराग्राफ दिया गया है, वो भी कहीं ना कहीं फूड रिक्वायरमेंट से रिलेटेड है। चलिए इसके क्वेश्चंस को देख लेते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे एक ग्राफ भी दे दिया गया है इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए पी और आर, पी आर और एस, आर के बारे में कुछ बात बताई गई है और एस के बारे में कुछ बात बताई गई है। Identify the part of alimentary canal that is R and S. अब देखिए आर और एस के बारे में यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो आपको दिया गया है आर और एस के बारे में, इसको आप पूरा पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए आर और एस के बारे में अब आपको समझना है आर और एस में क्या चीज़ है। ठीक है, तो ये absorption percentage of complete digestion का और बकल कैविटी का आपको एक तरीके से ग्राफ दिया गया है। अब ग्राफ और दो को देख के आपको बताना है आर क्या होगा और एस क्या होगा। अब देखिए एस में जो डाइजेशन है वो अप्रॉक्सीमेटली इतना हो गया, आर में डाइजेशन कितना था, इतना था। देखिए आर के टाइम पे डाइजेशन जो हो रहा है वो बहुत कम है, एस के टाइम पे जो डाइजेशन है वो ज़्यादा है। ठीक है, तो इस तरीके से अब आप समझ सकते हैं। तो देखिए बहुत सिंपल हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा कि जो यहाँ पे आर वाला पार्ट है, ठीक है, जो आर होगा वहाँ पे देखिए डाइजेशन कम हो रहा है। डाइजेशन कम कहाँ होता है, स्टमक में होता है। और एस पॉइंट पे अगर देखें तो डाइजेशन बहुत मतलब डाइजेशन जो हो रहा है परसेंटेज बहुत ज़्यादा कंप्लीट हो गया, तो ये कहाँ पे हो जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी है।
सेकेंड पार्ट देखते हैं, सेकेंड पार्ट का आंसर क्या होगा। सेकेंड पार्ट पहले पढ़ लिया जाए तो देखिए सेकेंड पार्ट में टेबल एक दी गई है पी क्यू आर एस के बारे में और पूछा गया है पी क्यू आर एस। देखिए पी क्यू आर एस अगर आप चाहें चाहें तो पूरा समझ सकते हैं कि पी क्या होगा, क्यू क्या होगा, आर क्या होगा और एस क्या होगा। ठीक है, तो अभी हमने आपको बताया क्यू और आर क्या होंगे, उस तरीके से अब आप एस भी देख सकते हैं, मतलब अभी हमने एस बताया था आपको, ठीक है, आर और एस बताया था, तो आर हो गया, एस हो गया, तो I S हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन, आर हो गया क्या, आर हमारा हो गया स्टमक। तो स्टमक से पहले अगर देखा जाए तो जो आएगा, मतलब स्टमक से पहले जो फूड होता है जहाँ पर होता है उसको हम लोग क्यू कहेंगे और पी हो जाएगा, और इसके साथ ही साथ टी तो फाइनल है, टी इसका कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो पी हमारे पास क्या हो जाएगा, माउथ हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारी चीज़ें हो जाएंगी। तो यहाँ पर जो हमसे कहा गया पी में क्या होता है, सेकंड क्वेश्चन में देखिए जो इसका सेकंड क्वेश्चन है उसका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए टेबल दी गई है और पूछा गया उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं प्रेजेंट इन our food उसके बारे में बताया गया है, जैसे पी है, क्यू है, आर है और एस है। यहाँ पर इसका दिया गया है पार्शली डाइजेस्टेड कहाँ कहाँ है, तो कार्बोहाइड्रेट जो है वो पी में हो रहा है, फैट नहीं हो रहा है, प्रोटीन भी पार्शली डाइजेस्ट हो जा रहा है। क्यू जो है वो नहीं हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा है, यहाँ हो जा रहा है, प्रोटीन हो जा रहा है क्यू में। आर में कार्बोहाइड्रेट्स नहीं हो पा रहा, पार्शली डाइजेस्ट, फैट हो जा रहा है और प्रोटीन भी नहीं हो पा रहा है। और एस में देखा जाए तो एस में कार्बोहाइड्रेट्स और फैट जो है पार्शली डाइजेस्ट हो रहे हैं, लेकिन प्रोटीन्स पार्शली डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। अब आपको बताना है स्टमक में कौन सा जो ऐसा फूड है वो पार्शली डाइजेस्ट हो रहा है। तो इसमें देखा जाए तो स्टमक में जो फूड पार्शली डाइजेस्ट हो रहा है वो कौन सा है, तो स्टमक में जो पार्शली डाइजेस्ट हो रहा है वो क्या है, पी है और क्यू है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा option number A. Next question में कहा गया only two of the following statement accurately describe what happened in the mouth. अब देखिए माउथ में क्या होता है, ये कौन डिस्क्राइब करता है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। ठीक है, नाइनटीन्थ अगर देखा जाए तो ट्वेंटियथ का थर्ड पार्ट है। ठीक है, तो इसमें अगर देखें फर्स्ट ऑप्शन में कहा गया amylase breaks down large starch molecule into smaller maltose molecule. ठीक है, सेकंड में कहा गया है chewing increases the surface area of food for digestion. Third में कहा गया saliva emulsifies fats into smaller droplets. देखिए बिल्कुल गलत चीज़ें दी गई हैं। ठीक है, तो फर्स्ट और सेकंड के बाद अगर देखा जाए तो फर्स्ट पार्ट भी इसका सही था, इसमें कहा गया था amylase breaks down large starch molecule into small maltose molecule, बिल्कुल सही है। Chewing increases the surface area of food for digestion, ये भी सही है। थर्ड बिल्कुल गलत है। और फोर्थ में देखा जाए teeth break up large insoluble molecules into smaller soluble molecule, ऐसा भी टीथ कुछ नहीं करता है। तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है, थर्ड पार्ट जो है उसका कौन कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला और दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट फोर्थ पार्ट देख लीजिए। फोर्थ पार्ट भी कहीं ना कहीं एक तरीके से पूछा गया है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन When a person eats raw egg, किसी पर्सन ने रॉ एग खा लिए, white protein and water enters the stomach, which substance are found leaving the stomach and leaving small intestine. ठीक है, अब आपको बताना है कौन इसमें स्टमक को लीव करेगा और कौन स्मॉल इंटेस्टाइन को लीव करेगा, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में। ठीक है, तो इसमें देखा जाए तो जो स्टमक लीव करेगा वो क्या होगा, प्रोटीन, अमीनो एसिड और वाटर होगा। स्मॉल इंटेस्टाइन कहाँ से निकलेगा, स्मॉल इंटेस्टाइन से निकलेगा सिर्फ और सिर्फ वाटर, क्योंकि बाकी सब क्या हो जाएंगे, एब्जॉर्ब हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या कहा गया, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, if we take food rich in lime juice, देखिए कोई ऐसा फूड है जो लाइम जूस में रिच है, आपको बताना है क्या होगा तब। ठीक है, तो होगा क्या कि action of ptyalin on starch is reduce, जो टाइलिन का एक्शन है स्टार्च पे वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो ये हमारे Nutrition के क्वेश्चंस थे। अगले टर्न पे हम लोग डाइजेशन के और बहुत आगे पूरा चैप्टर जो है उसका एक एक पार्ट करके सारे क्वेश्चंस arihant बुक के लेके आएंगे। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।